सो हेलो लर्नर्स, और मैं आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ अपनी इस सीरीज़ में जो हमारी चल रही थी ड्रामा के बारे में, development of drama and origin of drama in England, जिसमें हम ओरिजिन तो देख चुके हैं कि चर्च किस तरीके से ड्रामा को लेके आता है, और फिर हमने ये भी देखा कि कैसे व्यापारियों ने उस ड्रामा को अपने लिए यूज़ किया और इंग्लैंड में उस ड्रामा की शुरुआत हुई, आगे बढ़े। And thereafter we also discussed that how English people were influenced by suddenly the classical models of Latin and Greek drama. और फिर हमने देखा कि अचानक से फिर एक ऐसी चीज़ आई कि हमें क्लासिकल मॉडल को फॉलो करना चाहिए, जो कि हम राल्फ रॉयस्टर डॉयस्टर पहली कॉमेडी आई थी, गॉर्बोडक आई थी ट्रेजेडी, जिसको सेनेकन ट्रेजेडी भी कहा जाता है, जो सेनेका पूरी तरह क्लासिकल मॉडल पे बेस्ड लिखते थे इटालियन। तो या फिर हमें अपना रास्ता चुनना चाहिए। और यहाँ पे मैंने पिछले सीरीज को छोड़ा था, तो इंग्लिश ड्रामा अपने रास्ते को चुनने के लिए तैयार था और क्लासिकल मॉडल्स के साथ समझौता करने को तैयार था। तो इस तरीके से इंग्लैंड के ड्रामा ने क्लासिकल मॉडल्स का साथ छोड़ना शुरू किया। और अब आपको ले चलता हूँ आज कि जब ये सब होने लगा तो इंग्लैंड के अंदर थिएटर की शुरुआत कैसे हुई और थिएटर कैसे आए। थिएटर वो जगह या वो मंच है जहाँ पर हम ड्रामा को परफॉर्म करते हैं और जिसकी वजह से एलिजाबेथन इंग्लैंड जो है ड्रामा जो है इतनी ज़्यादा उस एज में बहुत ज़्यादा फले और फूले हैं, कह सकते हैं कि the drama actually you can say that blossomed there in that age. तो देखते हैं कि इसमें क्या हुआ था। तो सबसे पहले जब ड्रामा व्यापारियों ने चुना तो उसके बाद जो धनाढ्य वर्ग के लोग थे, जिसे हम नोबल मैन कहते थे और जो किंग के खास लोग हुआ करते थे, उन लोगों ने इन कंपनीज पे अपना अधिकार जमाया और उन लोगों ने अपने नाम से कंपनी खोलनी शुरू की, जिसमें प्रोफेशनल हायर एक्टर करते थे और जो भी इसमें पैसा होता था ये इनका शेयर उन पे बनता था और वो उन लोगों को थोड़ा उस उनका शेयर देते थे। तो इस तरीके से ये लोग एक ऐसी जगह की खोज में थे कि जहाँ पर ये परमानेंटली दिखा सकें, क्योंकि अभी तक गलियों में चीज़ चल रही थी, पेजेंट्स में चल रही थी, जो गाड़ियाँ होती थी उनमें चल रही थी, और एक एक जगह की तलाश थी। एक और बड़ा इंटरेस्टिंग पहलू है कि उस ज़माने में अगर कोई आदमी जो है ड्रामा में एक्ट करना चाहता था तो इनको किसी न किसी कंपनी के साथ जुड़ना ही पड़ता था और एक कंपनी की उस फैमिली के नाम से होती थी जिस जो नोबल फैमिली या जो अमीर लोग इनको चलाते थे। जैसे मैं फॉर एग्जांपल कहूँ कि लॉर्ड चैम्बरलेन सर्वेंट एक कंपनी का नाम था, तो इसको लॉर्ड चैम्बरलेन की कंपनी थी।
ऐसे ही मैं कहूँ लॉर्ड एडमिरल्स मैन, तो ये एक अलग कंपनी थी। तो इस तरीके से लॉर्ड के जो नाम थे उनके नाम से कंपनी थी, और अगर किसी एक्टर को इन कंपनीज का नाम नहीं दिया गया और दो मजिस्ट्रेट का लाइसेंस नहीं मिला कम से कम, तो उसको ये पार्लियामेंट में एक्ट पास हुआ था एलिजाबेथन पार्लियामेंट में कि वो पूरी तरीके से एक नकारा आदमी साबित होगा या उसे रोग करार दिया जाएगा, आवारा, या उसको कहीं से कोई मान्यता नहीं मिलेगी। तो किसी न किसी नोबल फैमिली के अंडर जो है आपको जुड़ना ही पड़ता था और उसका आधिपत्य स्वीकार करना पड़ता था एज ए मास्टर। खैर, इन चीज़ों के चलते चलते एक जगह इंग्लैंड के अंदर फेमस होने लगी जहां ये नाटकों की शुरुआत सी होने लगी, और वो लंदन इन नाम था उसका, लंदन इन यानी लंदन सराय। और उस सराय के अंदर जो है एक जो जगह पे आंगन में एक बड़ा स्पेस था और लोग एक ख़ास जगह उसे बनाने लगे कि इस जगह पे हम लोग नाटक कर सकते हैं, और लोगों की भीड़ वहाँ जुटने लगी। तो हुआ ये कि जब ये नाटक यहाँ पर होने लगे तो भीड़ जुटने लगी, तो कुछ अपराध बढ़ने लगे और कभी किसी की जेब काट दी जाती थी, कभी लड़ाई झगड़े हो जाते थे, कभी एक्साइटमेंट के दौरान हाथापाई भी हो जाती थी नाटकों को देख के, और कभी कि कोई किसी पे कमेंट कर दे, छींटा कशी कर दे तो वो भी एक माहौल बिगाड़ता था। तो लंदन अथॉरिटी को इसकी चिंता होने लगी और उन्होंने इस बात पे खेद जताया कि लंदन के बीचों बीच एक माहौल ख़राब करने की साजिश चल रही है, इसके बहाने की नाटकों के बहाने ये सब गड़बड़ हो रहा है। तो लिहाजा एक प्रस्ताव आया गया कि जितने भी नाटक या थिएटर की एक्टिविटीज़ हैं वो शहर से बाहर, नदी के बाहर, नदी के बाहर के इलाके में किया जाए, और नदी के बाहर के इलाके में उस ओर जो साउथ का इलाका था उस ओर जाके ये किया जाए, और वहाँ पर एक जगह को सेंटर बनाने जाने की अनुमति मिली। और ये जगह दोस्तों आप सभी से वाकिफ़ हैं इस जगह से, आप सभी लोग, ये जगह वही जगह है जहाँ पर चौसर के पिलग्रिम्स ठहरते हैं। जब चौसर अपनी prologue to the Canterbury Tale लिखता है तो इस जगह का जिक्र है, और ये सराय का नाम है टैबर्ड इन। तो टैबर्ड इन को एक सेंटर ऑफ थिएटरिकल एक्टिविटीज़ बनाने की पहल शुरू हुई, और इस तरीके से पहली बार ड्रामा इस लंदन के बीचों बीच से उठ के नदी पहाड़ पार सिटी के बाहर मूव हुआ, जिससे कि लंदन के नागरिकों को असुविधा का सामना न करना पड़े। लेकिन क्या टैबर्ड इन ही जो है थिएटर के रूप में ढल पाया, ये एक क्वेश्चन था। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जब हम बात करें कि, कि पहला थिएटर जब आने लगा इंग्लैंड में या बनने लगा या बना, तो वो कौन सा थिएटर था और कौन सी जगह चुनी गई? तो वो टैबर्ड इन बिल्कुल नहीं था, बल्कि उसके उलट वो एक नॉर्थ की जगह थी जहाँ पर शोरेडिक नाम था, और शोरेडिक में तब कई चीज़ों में लोग ये प्रयत्नशील थे कि कोई ऐसी जगह बने, और शोरेडिक में एक पहला थिएटर शुरू किया गया, और उस थिएटर का नाम आप सभी को याद रखना चाहिए, उस थिएटर का नाम था द थिएटर, यानी नाम भी उसका थिएटर ही था, द थिएटर. और ये घटना मेरे ख्याल से रही है 1576 की। हाँ, 1576 में पहला थिएटर आया था।
और जब ये पहला थिएटर आया तो ये होता है कि एक शुरुआत भर की देर होती है और फिर तो चीज़ें जुड़ती चले जाती हैं। और थिएटर पे थिएटर उसके बाद लगभग लगातार सीरीज़ में आठ थिएटर इंग्लैंड के अंदर बन गए, जिनमें रोज़ सबसे फ़ेमस थिएटर था, कर्टेन थिएटर था जो इसके बाद आया था द थिएटर के बाद, और बहुत सारे थिएटर हैं जिसमें शेक्सपियर का थिएटर भी बाद में आता है, ग्लोब थिएटर, ठीक है, ब्लैक फ्रायर आता है, और जाने कितने थिएटर बनते हैं। और ये थिएटर की अब एक सीरीज शुरू हो जाती है बनने की। और जैसे ही ड्रामा थिएटर के अंदर आता है तो अचानक जो है भीड़ थिएटर में बढ़ने लगती है। अब बात आती है कि इन थिएटर के स्ट्रक्चर क्या थे, क्या ये एक जैसे आज का मॉडर्न थिएटर होता है वैसा था या कुछ और था। तो मैं थोड़ा इसके बारे में आपको बताऊँगा कि ये थिएटर कुछ खास किस्म के थिएटर होते थे। इनमें तीन साइड से जो है एक बॉन्डिंग होती थी, यानी तीन साइड से बंद होता था, बाउंड्री होती थी, और छत इसकी नहीं होती थी, छत खुली हुई होती थी, और सामने ओपन एक स्टेज होता था, उसमें चारों ओर से कवर्ड स्टेज नहीं होता था। और उस स्टेज के जो है ठीक बैक साइड में, बैकड्रॉप में तीन दरवाजे हुआ करते थे, जिसमें बीचों बीच के दरवाजे को हम इनर स्टेज भी कहते थे। ये वो दरवाज़ा था जो किसी गुफा के लिए भी यूज़ किया जा सकता था, या बेडरूम के लिए भी यूज़ किया जा सकता था, या कोई दुकान अगर बनानी है तो उस दरवाजे को खोल के वो एज ए शॉप यूज़ किया जा सकता था। एक दरवाज़ा खुलता था जो ड्रेसिंग रूम की ओर ले जाता था आपको, और एक दरवाज़ा दूसरी ओर खुलता था जो पीछे जाने के लिए था स्टेज के। इस स्टेज के ऊपर एक और स्टेज होता था, छोटा सा बालकनी, जिसमें ऊपर उस बालकनी को यूज़ करते थे नाटकों में, जैसे रोमियो एंड जूलियट में जब आपको पता है कि जूलियट छत पे आती थी तो वो उसी बालकनी पे खड़े होके आती थी और रोमियो ज़मीन पे होता था। वैसे ही इस बालकनी को गॉड के लिए भी यूज़ करते थे कि अगर भगवान ने अगर अपीयर होना है तो वो बालकनी में होंगे, तो तरह तरह से इसका यूज़ किया जाता था। बात आई छत की, तो छत खुली रहती थी, और इसी जो है तीन बाउंड्रीज के बीच में एक पिलर्स पे बेस्ड गैलरी बनी होती थी जो लगभग दुमंजिले के तरीके से बनी होती और ओपन गैलरी होती थी जो तीनों ओर ऐसे घूमती थी। और वो ओपन गैलरी जो है इलाइट लोगों के लिए होती थी, जैसे कभी रानी आए या फिर दरबारी आए और बड़े लोग नोबल्स आए तो वो ऊपर ओपन गैलरी से देखा करते थे। नीचे लोग फर्श में बैठा करते थे और सामने ओपन स्टेज में चीज़ें हुआ करती थी। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सेटअप था। और शेक्सपियर के ग्लोब की सेटिंग जो पूरा लकड़ी का बना हुआ है वो तो आज भी वैसी है और आज भी वहाँ नाटक चलते रहते हैं। हर रोज़ के वहाँ चार शो आज भी होते हैं लंदन में ग्लोब थिएटर में, और बिल्कुल ओरिजिनल फॉर्म में उसे रखा गया है।
उसके अलावा एक खास थिएटर की मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगा, जो थिएटर था ब्लैक फ्रायर्स। और ब्लैक फ्रायर्स थिएटर की एक खास बात ये थी कि इसमें तीन ओर से जो दीवारें थी वो तो ठीक थी, लेकिन इसमें छत थी और ये पूरा कवर्ड थिएटर था, यानी कि ये किसी भी मौसम में यहाँ पर कोई भी नाटक किए जा सकते थे, जबकि बाकी थिएटर्स में ऐसा नहीं होता था और वहाँ नाटक जो है मौसम के मोहताज थे। जब मौसम अच्छा तो नाटक हो सकते हैं, if the weather conditions are not good then you cannot uh, just perform the play over there. But in case of Blackfriar, this was a diametrically opposite scenario, where in Blackfriar it was covered from all over and it has a very good roof, and this, this, uh, actually has a good space also. So this was meant for rich people, the landlords, the nobles, and that's why it charges high. और इसके चार्ज हाई थे और लोग, कॉमन लोग यहाँ नहीं जाया करते थे, क्योंकि ये एक तरीके से पैसा कमाने का भी साधन थे थिएटर। तो इस तरीके से ब्लैक फ्रायर एक इलाइट तरीके का थिएटर था जहाँ लोग जाना जो है कॉमन लोग जाना पसंद नहीं करते थे, और क्योंकि इसमें चार्जेस भी हाई थे। तो ऐसे थिएटर की शुरुआत हुई दोस्तों, और फिर थिएटर चल निकले। एलिजाबेथ ने उनको बहुत सपोर्ट किया और इस तरीके से ड्रामा का अभ्युदय जो गलियों से, चर्च से गली में, गली से गाड़ियों में, और गाड़ियों से फिर खुली जगहों पे, खुली जगह से फिर सराय में जाके ख़त्म हो रहा था, वो अचानक से एक अपने मंच पे पहुंचा, जिसे हम रंगमंच कहते हैं, जिसे हम थिएटर कहते हैं। और इस तरीके से शुरुआत हुई इंग्लैंड के अंदर थिएटर की। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि ये आपको समझ आया होगा कि ड्रामा किस तरीके से शुरुआती सफ़र से थिएटर तक पहुँचे। और आगे हम बात करेंगे कि इसके बाद अंग्रेजी ड्रामा ने या इंग्लिश ड्रामा ने कैसे करवट ली, जो हम अगले एपिसोड में करेंगे। Thank you.